सो हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kotak mahindra bank personal loan के बारे में। kotak mahindra bank से अगर आप इमरजेंसी लोन लेना चाहते हैं या personal loan लेना चाहते हैं या किसी भी प्रकार की जो है आप सबको जल्दी में पैसा लेना है तो कैसे आप ले सकते हैं kotak mahindra bank से, आज के इस वीडियो में हम आप सबको ए टू जेड प्रोसेस दिखाने वाले हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, सिंपली उस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आने के बाद जो है आप सबको लोन का सेक्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो आपको जो है यहाँ पे home loan, personal loan, smart EMI, others loan देखने को मिल जाता है। सिंपली यहाँ पे personal loan पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आता है। अब यहाँ पे जो है आप सबको कुछ डिटेल्स दिखाया जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे EMI calculator, eligibility, interest rate, fees and charge. तो बिल्कुल जो है आप सबको लोन लेने से पहले एक बार जानकारी ले लेना है। यहाँ पे फीचर्स जो है आप सबको काफ़ी अच्छा खासा मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है जीरो कोलेटरल पे जो है आपको यहाँ पे लोन मिल जाता है। Loan amount turn over month जो है आप सबको यहाँ पे 40 लाख तक का मिल जाता है और 6 साल तक के लिए जो है आप यहाँ पे लोन ले सकते हैं। इंटरेस्ट रेट जो है आप सबको यहाँ पे दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट दिया गया, लगभग ग्यारह परसेंट पे जो है आप सबको यहाँ पे लोन मिल जाता है। आप सबको यहाँ पे डिजिटल केवाईसी मिल जाता है। आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड से जो है यहाँ पे इंस्टेंट अपना केवाईसी कंप्लीट करा सकते हैं। सिंपली आप ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पे जो है आप सबको ईएमआई कैलकुलेटर मिलता है। यहाँ पे आप क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे आपको लोन अमाउंट कितना चाहिए वो आपको टाइप करना होता है। उसके बाद नीचे जो है आप सबको यहाँ पे इंटरेस्ट रेट मिल जाता है, कितने इंटरेस्ट रेट पे जो है आप लोन लेना चाहते हैं यहाँ पे आप सर्च करेंगे। यहाँ पे लगभग हम साढ़े बारह परसेंट पे देखते हैं कि हमारा ईएमआई किस्ती क्या आ रहा है। नीचे जो है यहाँ पे टर्न ओवर मंथ दिया गया है, कितने साल के लिए आप लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे जो है हम चार साल सेलेक्ट कर लेते हैं। दो लाख रुपया जो है हम चार साल के लिए ले रहे हैं साढ़े बारह परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे। तो मेरा ईएमआई किस्ती यहाँ पे देखेंगे तो तिरपन सौ सोलह रुपया का आता है। उसके बाद आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको जो है प्रिंसिपल अमाउंट जो है दो लाख रुपया दिया जा रहा है, मतलब हमको लोन जो है यहाँ पे दो लाख रुपया दिया जा रहा है। और इंटरेस्ट रेट पेबल देखेंगे तो पचपन हज़ार एक सौ अड़सठ रुपया हमको यहाँ पे देना है। ठीक है, टोटल पैसा जो है इस बैंक को पे करना है दो लाख पचपन हज़ार एक सौ अड़सठ रुपया। तो इस प्रकार से जो है आप अपना ईएमआई कैलकुलेट पहले कर लेंगे, उसके बाद आप अप्लाई करेंगे। उसके बाद ऊपर में जो है आप सबको यहाँ पे एलिजिबिलिटी मिल जाता है। एलिजिबिलिटी पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे पता चल जाएगा कि कौन-कौन से लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आप आते हैं तो यहाँ पे एज दिया गया है, आपका एज जो है इक्कीस वर्ष से लेकर साठ वर्ष के बीच में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे मंथली इनकम जो है आपका पच्चीस हज़ार से ऊपर होना चाहिए। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो यहाँ पे जो है तीस हज़ार से ऊपर होना चाहिए। ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयड की यहाँ पे अलग अलग कैटेगरीज दिया गया है, तो एक बार जो है आप यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरीके से जानकारी ले लेंगे। यहाँ पे मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिया गया है ग्रेजुएशन। उसके बाद यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस, यानी कि जिस भी कंपनी में आप वर्क करते होंगे वहाँ पे एक साल पुराना कस्टमर होंगे तब आपको यहाँ पे लोन दिया जा सकता है।
उसके बाद हम बात करते हैं फीस एंड चार्ज के बारे में। यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज जो है आप सबको क्या क्या देना पड़ता है यहाँ पे दिखाई दे देता है। यहाँ पे आप देखेंगे आपका स्टार्टिंग इंटरेस्ट रेट जो है दस पॉइंट निन्यानवे परसेंट से स्टार्टिंग है और यहाँ पे लोन प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे तीन परसेंट जो है आपसे लिया जाएगा। मतलब अगर आप यहाँ पे एक लाख रुपया इस बैंक से लेते हैं तो इसमें से तीन हज़ार रुपया जो है आप सबको प्रोसेसिंग फीस देना होगा, यानी कि संतानवे हज़ार रुपया जो है आपके अकाउंट में भेजा जाएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टाम्प ड्यूटी चार्ज दिया गया है जो कि आपके स्टेट पर निर्भर करता है। यहाँ पे पचास सौ रुपया दो सौ रुपया तक का जो है आपका स्टाम्प ड्यूटी चार्ज लग जाता है। उसके बाद यहाँ पे E M I dishonour bounce charge जो है आप सबसे यहाँ पे पाँच सौ रुपया लिया जाएगा। अगर आपके खाते में पैसा नहीं रहता है, ई एम आई आपका नहीं कटता है, तो यहाँ पे पाँच सौ रुपया जो है आप सबको बाउंस चार्ज देना होगा। स्वैप चार्ज दिया गया है, रिपेमेंट मेथड दिया गया है, यानी कि यहाँ पे देखेंगे जो चार्ज के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया गया है। तो लोन अप्लाई करने से पहले जो है आप सबको इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में। डॉक्यूमेंट में जो है आप सबके पास पैन कार्ड, आधार कार्ड जो है ये होना चाहिए। उसके अलावा जो है आप सबके पास लास्ट थ्री मंथ का जो है बैंक स्टेटमेंट होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नीचे जो है आप वैलिड आपका पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए। अगर पैन कार्ड आधार कार्ड नहीं है तो उसके अलावा जो है आप वोटर आईडी कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, पासपोर्ट दे सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको विभिन्न प्रकार का डॉक्यूमेंट दिया गया है। अब हम बात करते हैं अप्लाई कैसे करेंगे। अप्लाई करने के लिए जो है आप सबको एक स्टेप ऊपर आना है। ऊपर आते हैं तो यहाँ पे जो है आप सबको अप्लाई का बटन मिल जाता है। सिंपली इस पर क्लिक कर कर आपको आगे बढ़ जाना है। आप आगे बढ़ते हैं, उसके बाद यहाँ पे जो है प्लीज़ वेट का ऑप्शन आता है। उसके बाद यहाँ पे please do not refresh the page option मिल जाता है। इसको आप क्रॉस करेंगे, उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे पूछा जाता है are you an existing Kotak customer. Kotak Mahindra bank में अगर आपका खाता है तो यहाँ पे यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कुल टोटल जो है आप सबको तीन स्टेप में लोन अप्लाई करना है। पहला में जो है आप सबका आधार पैन कार्ड ऑथेंटिक किया जाएगा। उसके बाद जो है आप सबका फॉर्म फिलअप किया जाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पे सक्सेस मिल जाएगा। अगर आपका डॉक्यूमेंट सही होता है तो यहाँ पे जो है आप सबका लोन इंस्टेंट मिल जाएगा। आप जैसे ही आगे बढ़ते हैं उसके बाद आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे फीचर्स में देख सकते हैं, सिंपल थ्री स्टेप को जो है आपको ऑनलाइन प्रोसेस कंप्लीट करना है। उसके बाद इंस्टेंट आपको जो है पाँच लाख रुपया का लोन लिमिट मिल जाएगा, जिसको आप इंस्टेंट अपने खाते में भेज सकते हैं। नीचे जो है आप सबको यहाँ पे कुछ डिटेल्स फिलअप करना है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है पैन कार्ड के ऊपर जो आपका नेम है वो नेम आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद एक मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके नीचे जो है आप सबको यहाँ पे अपना पर्सनल ईमेल आईडी फिलअप करना है। यहाँ पे एम्प्लॉयड टाइप बताना है कि आप सैलरीड पर्सन हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। उसके नीचे जो है आप सबको यहाँ पे अपना सिटी पिक करना है, किस सिटी से आप बिलोंग करते हैं। उसके नीचे जो है आप सबको यहाँ पे नेट मंथली हैंड सैलरी दिया गया है, आप मंथली में कितना रुपया कमाते हैं आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है। सारे फॉर्म को फिलअप करने के बाद नीचे जो है आप सबको यहाँ पे वेरीफाई विथ ओटीपी का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर कर आपको आगे बढ़ जाना है।
सिंपली वेरीफाई ओटीपी पे आप क्लिक करते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ओटीपी फिलअप करना होता है। ओटीपी डालकर नीचे आपको एक बॉक्स मिलता है, इस बॉक्स को टिकअप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई का ऑप्शन मिलता है, वेरीफाई पे क्लिक कर कर आप आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आपको लोन का रिक्वायर्ड कितना है, आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो यहाँ पे हम दो लाख रुपया टाइप करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पे योर पैन डिटेल्स दिया गया है, आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड के ऊपर जो नंबर दिया गया है, डिजिट दिया गया है, वो नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। सिंपली आप अपना पैन कार्ड नंबर डालकर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। अब यहाँ पे जो है enter your twelve digit Aadhaar number fill up करना है। ट्वेल्व डिजिट का हो या सोलह डिजिट का हो, आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर फिलअप करना है। आधार नंबर फिलअप करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का बटन मिल जाता है। सिंपली इस पर क्लिक कर कर जो है आपको आगे बढ़ जाना है। फाइनली आप अपना आधार कार्ड नंबर डालकर जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, आपके आधार कार्ड पे जो है ओटीपी भेजा जाता है। ओटीपी को जो है आपको यहाँ पे फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद नीचे जो है आप सबको वेरीफाई का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कर कर जो है आपको आगे बढ़ जाना है। ओटीपी डालने के बाद आप जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे जो है आप सबका आधार कार्ड का डिटेल्स दिखाया जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे सिंपली आपको अपना आधार कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे मैच करना है। उसके नीचे जो है आप सबको यहाँ पे कंफर्म का बटन मिलता है, इस बॉक्स को जो है आपको टिक करना है। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू का बटन मिलता है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर कर आपको आगे बढ़ जाना है। आप जैसे ही आगे बढ़ते हैं उसके बाद आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाया जाता है। यहाँ पे अगर आपको लोन लिमिट मिलने वाला होता है तो यहाँ पे आपको दिखा दिया जाता है। जो भी पैसा मिलता है उस पैसे को जो है आप इंस्टेंट अपने खाते में भेज सकते हैं। हमारे एरिया में जो है personal loan की सुविधा नहीं है क्योंकि हम बिहार से बिलोंग करते हैं और kotak mahindra bank का ब्रांच जो है बिहार में बहुत कम दिया गया है, जिसके चलते जो है यहाँ पे हम personal loan नहीं ले सकते हैं। आप यहाँ पे ट्राई करेंगे, यहाँ पे जो भी आपका लोन लिमिट मिलेगा उस लिमिट को आपको सेलेक्ट करना है। उससे अगर आपको कम लेना है तो वहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, कम कर कर भी जो है आप लोन ले सकते हैं। सिंपली आगे बढ़ेंगे तो आपको जो है एक स्टेप और फिलअप करना होगा। उसके बाद जो है आप सबको पैसा ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन मिल जाएगा। डायरेक्ट आप अपने खाते में ट्रांसफ़र कर कर पैसे को यूज कर सकते हैं।